नमस्का विद्यार्थी मित्रो युनिट 11 लेक्चर नमबर 10 अने अलकोहल फिनोल इधर नमना चेप्रमा आपसर्वेनु फरितियेक वात हुँ जेडीशा स्वागत करने जुँँ मित्रो आ टोपिक मां आपने भणीशु आलकोहल अने फिनोल ना बहुतिक गुणधर्मों फिजिकल प्रापर्टीज अफ आलकोहल्स एड फिनोल्स खुब अगत्यानी अने ननक्डी त्रोण मारक्टी थियेरी तरीके आएक प्रस्ण उची शकाई पेला भण्तिक गुणधर्मों बढ़ीशु अने एना पछी ना अग्यार मां लेक्चर मां अपने राशाणीक गुणधर्मों पन दिमेदी में बढ़ीशु तो मित्रो आलकोहल्स ना भवतिक गुणधर्मों हुँ एक पछी एक लखी ने तमने समझावु छु एमां पेल पेलों उनदर्मों एवो छे के आलकोहल्स समुना सही हो जनो एक्च बंद इटले के हाइड्रोजन बंद रचे छे तेथी तेमना उतकलन बिंदू इथर के हाइड्रोकार्बन करता उंचा होई छे एन मने एक उदाहरन लईने आपने जोईशू ध्यानां जो जेनना आंग्रीयद और लड़भग सरखा होए तेवा सैयोजनोना आपने उदाहरन लईशू जेनके अईया एक आलकोहल लोजू CS3, CH2, OH एनू नाम मित्रो आपने दद्धानेज खवर जे इथेनों त्यार पची CS3, OH CS3 आलकेन लिदो छे सोरी इथर लिदो छे जेनू नाम थसे मित्थक सी मिधैन अने भवे आलकेन लेंशू जेमा कार्बन नी संख्या त्रण हसे CS3, CH2, CS3 इतले ग्रोप है तमने यू रियलाइस थाशे कि आ एक बे आने त्रण संख्यों जनोच क्याम पसंद करया तो जवाब छे त्रणे ना आनवी अगर लगभग सक्था हसे द्रोन अग्यार नी शरू आतमाज तमे भुदा आनवी अगर लगणता सिखी गया छो कार्बन नो पर्मानों गलाँग 12 एवा कार्बन पे 12 दोई 24 हाइड्रोजन नो पर्मानों गलाँग 1 छो हाइड्रोजन पूल 24 ने छो 30 अने ओक्सीजन नो पर्मानों गलाँग 16 एटले 30 ने 16 छेतारिस तो इथेनोल नो आनवी अधर 46 ग्राम प्रती मोल थशे अथवा एवा एवा यूपण तेर्शका है मिथोक्सी मिथेनमां बे कार्मन छे एटले 12 चो हाइड्रोजन 24 ने छो 30 अने एक ओक्सीजन छे एटला माटे अईया आप्रण 16 ग्राम प्रती मोल ए मिथोक्सी मिथेन्नू आणविय दढ़ थशे अने प्रोपेन एमा कार्ण नीजंख्याई बे आने प्रॉण छे 12 चत्रिस अने 3,25 ने त्रोण आड हाइडरोजन छे ले चत्रिस ने आड चुम्माडिस ग्राम प्रती मोल आप मौमाण भिय दढ़ छे मित्रो प्रोपेन नू stumbled. हवे दरेकन उत्कलन बिंदूनो प्रायोगीत अब्व्यास कलता समझायों के इथे नौन उत्कलन बिंदू 351 केलेँ छे जरे मिथोक्सी मिथेन्न उत्कलन बिंदू 298 केलेँ छे जहां प्रोपेन नों उत्कलन बिंदू 211 कर्वेन चे आप जोई सको छोबितो के जहें जहें आलकोहल थी इथर तरफ अने इथर थी हाइट्रोकर्वेन तरफ जहिए चे तेन उत्कलन बिंदू भट्ता आगाई चे अई यां एवुपण कई शकाए के आलकोहल इस ग्रेटर हैं और हाइड्रोकर्वेन तो अहिएं उस्वेंश के आमना उत्कलन बिंदू ना अभ्यास पर थी इटलो लखी शकाए जरा तड़िये लखुचू ध्यान अब जो के उत्कलन बिंदू नो उत्र तो क्रम एटले डिसेंडिन ओल्डर तो जवाब चे आलकोहल इस ग्रेटर धेन इथार इस ग्रेटर धेन हाइड्रोकर्वेन्ज हम्मेशा उत्कलन बिंदू नो क्रम आरितना रेशे तो तमने आत्रों उदाहरण द्वारा में समझायू कि केवी रिम्मना उत्कलन बिंदू कोणू होई छे पड़ाम तो एली करती है एक जजमेंट मेड़ी शकाया कि जेमा हाइड्रोजन बंदनी संख्या बदू होई तेनों उत्कलन बिंदू उत्मूचू होई अग्यों हाइड्रोजन बंद समझावा माटे बीजी आकरूतिनों प्योकन्स अने आलकोहल मां एक्च बंद समझाव हमfikाँ को माटे फैर आर अवे एक तरीक आंकोहल में दर्शा इंश तो आ ओ है ऑच आ पो है ओ ऐस आ आ, ओ, एच, आ, ओ, एच, मित्रों आप जोई सकोशो कि मैं हाँको हलज दर्शा वैशे, परन्तों आपने जाने ये छिए कि ओक्सीजन आंसिक रून आने हाइड्रोजन आंसिक दर्ण, एटले ओ पर माइनस देल्टा आने एच पर प्लस देल्टा, अविरित मैं दरेट पर व माइनस देल्टा, प्लस देल्टा, माइनस देल्टा, प्लस देल्टा, आंसिक ढण, आने एच रूनन विजभा रगाचacked छे, जे वधारामा तुट्टाथ बंद बन्ध बनें शुए, एनेर्य आपने हाइड्रोजन बन पईशुम्झे जैना विशे भिगते चर्चा, अप बेंजिन चक्र अने उपर O औने H फरीथी बेंजिन चक्र अने NU औने H हुआँ चाला तरे हैं हावड आपने जानिये छिे के O-Τ अने H plusΤ इविन इतना O-Τ H plusΤ इटले आ बन्ने अन वच्चे H बन्द रचाशे। मित्रो आभा H बन्द ने अपने आंतर आनवी या H बन्द कहिशू। क्यों H बन्द कहिशू? आंतर आनवी या H बन्द इटले अन अन वच्चे रचातो H बन्द अलकोहल सेयोजनों के फिनोल सेयोजनों ना उंचा उतकलन बिन्दू होवा नुकारण आंतर आणवी या हाइट्रोजन बंद छे जे दरेक आणवी वच्चे जो आपड़े छे। एक बीजे विगत पण नोधुवी पड़े एने आपड़े बीजो नियम पेशू जे कार्बन नी संख्या वदे सेनी संख्या वदे कार्बन नी संख्या वदे पैन उतकलन बिन्दू पण वदे छे। फॉर एक्जाम्पल मिधेनो एले एक कार्बन वड़ो अल्पोहल एनू उतकलन बिन्दू इस लेस देन CS3,CH2,OH अने त्रोन कार्बन वड़ो अल्पोहल लाइए तो CS3,CH2,CH2 अने OH जो चार कार्बन वड़ो अल्पोहल लेए तो बिटेन और पंड लई शकाए जेम जेम कार्बन नी संख्या वद्ती जाए तेम तेम उतकलन बिन्दू वद्तू जाए मैं यह चड़तो क्रम बतायो शे तमाने जो उत्तरतो क्रम बतावो होए तो पहला आ संहियो जन लखवा अने ग्रेटर धैन करीने चल्लो आसेंगो जाए आउसे त्यार पिछन त्रीजो नियम लखवाँ जाए प्राथमीक थी द्वितियक अने द्वितियक थी तुरुतियक तरब ज़ाए उतकलन मिल्दू हम्मेशा घटे जाए उन उदाहरम लेनेत संजहरश CH3, CH, CH3, हवे आने प्रोपैल 2 ओल के वाए इटले द्वितियक अल्कोहॉल के वाए उने CH3, CH2, CH2, OH आने के वाए प्रोपैल 1 ओल इटले प्राथमीक आल्कोहॉल मित्रोप प्राथमीक नूँ उतकलन मिल्दू संथी उचु होई द्वितियक नू एना थी गटे अने प्रुतियक नू एना थी पण गटे एनू कारण शे के श्रूंखला संक्सेत ततती जाए प्राथमीक नूँ बादकोहूल, तो प्राथमीक द्वितियक नू उचु अने प्राथमीक नूँ खटे ना थी गटे शे अने एक छलो नियम समझाओ छो जल द्राबियता फिनों अथवा अलकोहलिक सजयोजनों पाणी मां खूब सारा द्राबियों होचे अने जहने इतनों अनुबार नीचो तेम एमनी जल द्राबियता खूब बदा है जो आउबार वत्तो जाए काथो आलकाई के एराइन समुनू कद भदतू जाए तो एमनी द्राबियता घटती जाए परन्तु जल द्राबियता वदू होवार नुटारान पाणी साथे एमनों एक्च बने शे तो पाणी साथे एक्च बने शे ए दर्सावी अने उदाहरन इथेनों तो CS3, CH2OH, हईया ऑपर अवंकर इलेक्टरान यूग्मा बताया विशु, अने हूँ या पाणी नो अनो पाड़ूँछु, होह, पाणी नो बीजो अनो पाड़ूँछु, होह, एये त्रीजो अनो पाड़ूँछु, ओह, अने ह। आप जो ही जत्म जो बित्रों पाणी का त्रॉन मामों पाड़े आशे परंतु दरेट को माइनस देल्टा हाशे दरेट एच प्लस देल्टा हाशे तो आ बनने एच ए अलकोहल ना अपसीजन साथे एच बन बराऊशे वड़ी आलकोहल ना ओएच नो एच एच एपाणी ना ओकसीजन साथे आ मैनस देल्टा और आएच प्लस देल्टा हाशे वदू एक एच बन बनावशे आम जो आजी ये मित्रों तो एच बन नी संक्या मा वधारो थाईराल चे अने एकला माटे आ आलकोहल सहियो जनो पाणी म द्राभिय छे, वदू द्राभिय छे, सारा द्राभिय छे, एनी सते फिनोल सहियो जनो पन पाणी मा आईच द्राभिय छे, एरोमेटिक चत्तना होवा थी एनी द्राभिय आम घ्टालों थाई छे, प्लंतु आहिन्या ओपर अबंधकरात इलेक्टरौन युकम दर्शा અને H-O-H અને આ બણને બંચે H-બંદ રચા શે અને ફીનોંત પાણીમાં અંશીક રિતે દ્રાગીય થશે મીત્રો અને પરધી આપણને એક વસ્તો શીકવા મળી કે ચાહે આંપોં હોય ચાહે ફીનોલ હોય ઓએત સમું લાબે તાપા વધું છે બચ્ચે દર્શાવેલા આપ બે નીયામો પણ યાદ રાખવા જવાશે મીત્રો ઉદકલમ બિંદુ પરીકશામા એમીતી ક્ચ્ચ્યમાં પુછાવાના નીથી એટલે ઉદકલમ બિંદુ યાદ રાખવાની જરૂર પરંતુ ઉદકલમ બિંદુ લખ્યા વગર હું તમને એમનો ચળતોકે ઉદર્તોકરમ સમજાવી ન સહું એટલા માટે ઉંચાવઈ છે બીજીવા એચિ બંદની કરીયાતી એટલેગે આંતા આણ્યએ એચબં જેના કારાનેજ એમના ઉદકલં બિ ફिનોલની સારી હોઈ છે આલ્કલની ખૂગ વધું હોઈ છે ફીનોલની આંશિક હોઈ છે વળી જેમ આણ્વીયદળ ગદે ત ત્યારી તમે બધા જે લેક્ચાસ ઓંલાઇન બણી રેયા છો તે તમારા એક ર્ફ ડાયરામાં નોજસો કાંતો કેમાસ્ટ્રી ના ઓંલાઇન એજુંકેશન નો એક ચોપડો બનાંશો અને એ ચોપડા માં ચેપટર વાઈસ ટાપીક અને ગુજકેટ માં પણ અત્યંત ઉપ્યોગી નીવાર સે અને તમે એનું જળવતી દીવિજાન કરી શક્શો એતમને પાઠ્ય મુખ્ય મુખ્ય થીએલી કાતો ટાપिક તમને અભ્યાસ કરાવી રહછું પરંતુ પાઠ્ય મુસ્તકના કત્લા ક MCQ જે આજ મુદ્દાઓ આતો આજ સિધાંતો પર આધારિચ છે તો એની પણ સાથે સાથે પરક્ટિસ કરસો તો આરકોહાર ફિલોલના હોપી ગુળધરમો એટલે કે એમના એચ્બંધ વાળો પ્રસ્ન એ મુદ્દો કુર્ણ કરું અને હોવે પાશીધી આપણે રાસાયની ગુળધરમો અગ્યારમાં લેચ્રમાં ભણીશું તેક કેર ગુડ્બાય થેં